नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर। और lo shu grid की हमारी तीसरी वीडियो है, मतलब फ्रेश कोर्स की जो है हमारी तीसरी वीडियो है, जिसमें आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपकी lo shu grid में पाँच जो है वो अगर मिसिंग हो जाता है तो उसका क्या इम्पैक्ट होता है, और पाँच अगर होता है आपके पास तो क्या इम्पैक्ट होता है। तो मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल को। बस इतनी सी गुजारिश रहेगी, इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि आज जो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा पाँच नंबर के बारे में शायद यूट्यूब पर कोई नहीं बताएगा, क्योंकि मेरा जो एक्सपीरियंस है आ, वो थोड़ा अलग तरीके का है लोगों के साथ, और मैं हमेशा वो चीज़ बताने की कोशिश करता हूँ आपको जो बिल्कुल नई होती है। क्योंकि उससे पहले थोड़ा सा lo shu grid को समझ लीजिए कि lo shu grid किस तरह से वर्क करती है। तो अगर हम lo shu grid को देखें तो जो ग्रह होते हैं वो नौ खानों में यहाँ विभक्त होते हैं, यानी कि डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं, डिवाइडेड होते हैं, जिसमें से एक नंबर रिप्रेजेंट करता है वाटर एलिमेंट को, दो पाँच आठ अर्थ एलिमेंट को, तीन चार वुड एलिमेंट को, छः और सात मेटल एलिमेंट को, नौ जो है वो फायर एलिमेंट को यहाँ पर डिनोट करता है। वहीं अगर हम जाएं तो हर नंबर एक डायरेक्शन को यहाँ पर दिखाता है और साथ-साथ उसका जो रिलेशन है वो क्या है वो ही समझ लेते हैं। लेकिन वीडियो को आगे बढ़ने से पहले और समझने से पहले मैं चाहूँगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं, बेल आइकन को प्रेस करके जाएं और इस वीडियो को एक लाइक तो आप देकर जा सकते हैं, क्योंकि आप लोगों के लिए हम इतनी ज्ञानवर्धक वीडियोस बना रहे हैं। और साथ-साथ अपने जो कमेंट हैं वो करते रहिए, अपने डेट ऑफ बर्थ डिटेल्स को मैं सभी के कमेंट्स को देख रहा हूँ और कोशिश यही कर रहा हूँ कि वीडियोस बना के दूँ। कमेंट का रिप्लाई से अच्छा है कि मैं आपको वीडियोस बना के दूँ। कोशिश मेरी यही है, बस मेरा इस कोशिश में मेरा साथ आप ज़रूर दें। तो यहाँ पर एक नंबर जो है वो नॉर्थ डायरेक्शन है और कैरियर और प्लानिंग को दिखाती है, दो साउथ वेस्ट को दिखाती है, मैरिज हैप्पीनेस को दिखाती है, तीन नंबर ईस्ट को फैमिली रिलेशनशिप को, चार नंबर वेल्थ और प्रॉस्पेरिटी, पाँच नंबर स्ट्रेंथ और स्टेबिलिटी को यहाँ पर दिखाती है। वहीं छः नॉर्थ वेस्ट को दिखाती है जो कि हेल्पफुल पीपल, फॉरेन कॉन्टैक्ट्स को यहाँ पर दिखाती है, और सात नंबर यहाँ पर वेस्ट मेंटल पीस, क्रिएटिविटी और चिल्ड्रन को दिखाती है, और आठ नंबर नॉलेज, एजुकेशन, मेमोरी और नौ नंबर फेम, एनर्जी और ऑर्गेनाइजेशन को यहाँ पर दिखाती है। तो यहाँ हम बेसिकली जो बात करेंगे हम बात करेंगे सेंटर नंबर की, यानी कि हम बात करने वाले हैं पाँच नंबर के बारे में कि पाँच नंबर आपके लिए क्या है। वहीं अगर हम देखें तो टॉप रो जो है वो मेंटल पीस यहाँ पर है और जिसको हेड भी बोलते हैं, और ये क्रिएटिंग, इमेजिनेशन एंड एनालाइजिंग को दिखाती है। वहीं तीन पाँच सात यहाँ पर इमोशनल पेन को दिखाती है, फीलिंग्स, इमोशंस और आपकी इंस्टीट्यूशन पावर कैसी है उस चीज़ को यहाँ दिखाती है। वहीं आठ एक और छः आपकी प्रैक्टिकल पेन को दिखाती है कि आप अपने जीवन में कितना प्रैक्टिकली डिसीजंस को लेते हैं। वहीं चार तीन आठ आपकी थॉट प्लेन है, नौ पाँच एक आपकी विल पावर है, और दो सात और छः आपकी एक्शन है, यानी कि आपकी थॉट प्रोसेस कैसी है, आपकी विल पावर कैसी है कि आप खराब सिचुएशंस में कितने विल से काम करते हैं, और वहीं सोचने और विल पावर के बाद आपके अंदर कितना मादा है कि आप एक्शन भी यहाँ पर ले सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो बेसिक होती हैं और इसको आपको कंफेस्ट हो जाना चाहिए, आपको याद होना चाहिए, क्योंकि यही सारी चीज़ें जो हैं आपको लाइफ में आगे हेल्प करती हैं lo shu grid को समझने में। अब यहाँ हम बेसिकली बात कर रहे हैं 5 नंबर की, जैसे कि मैंने यहाँ पर मार्क कर दिया है। तो 5 नंबर जो है वो यहाँ पर को रिप्रेजेंट करता है और 5 नंबर वाले जो लोग होते हैं, जो numerology में लोग होते हैं, वो भी बहुत बैलेंस्ड होते हैं। और क्योंकि 5 नंबर के 4 नंबर इधर है और 4 नंबर उधर है और बीच में ये नंबर आता है, तो इसके अंदर बहुत सारी ऐसी क्वालिटीज़ होती हैं जो अलग होती हैं और नंबर से। पहले जानते हैं कि 5 नंबर अगर आपके पास है तो क्या फ़ायदा आपको मिलता है। देखिए, 5 नंबर वाला व्यक्ति जिसके lo shu grid में 5 नंबर है, उसके अंदर एडेप्टेबिलिटी मतलब चीज़ों को अपने अंदर समाने की जो क्षमता होती है वो बहुत अच्छी होती है। मतलब ये कि अगर वो रिच है तो उस तरह से जिएगा, अगर वो गरीब है तो उस तरह से जिएगा, लेकिन अगर वो रिच है, गरीब से रिच बनता है तो अडेप्टेबिलिटी आएगी। वहीं अगर वो रिच से गरीबी की तरफ जाता है या मतलब उसके रिसोर्सेज यहाँ पर कम हो जाते हैं और उसको थोड़ा कम में रहना पड़ता है, तो वह उस चीज़ को समायोजन उसका कर लेता है, अपने आप को उस तरह से ढाल लेता है। तो ये बहुत अच्छी चीज़ होती है। ऐसे जो लोग होते हैं वो उनके अंदर एक क्षमता होती है, लीडरशिप वाली क्षमता होती है और वो बहुत ही बैलेंस तरीके से, मैंने बहुत सारे ऐसे एनालिसिस देखे हैं जिसमें लोग वकील बन जाते हैं। 5 नंबर वाले जो हैं बहुत वकील आपको मिलेंगे, lo shu grid जिनके पास है, या नॉर्मल भी वो 5 नंबर वाले हैं तो बहुत अच्छे आपको वकील मिलेंगे, लेखा अधिकारी मिल जाएंगे, पब्लिक रिलेशन ऑफिसर जो होते हैं, यूपीपीएससी की तैयारी जो लोग करते हैं वो लोग आपको पोस्ट में 5 नंबर अगर आपके पास है तो वो प्रबल योग बनाता है। और 5 नंबर क्योंकि ये ग्राउंड का नंबर भी है तो 5 8 जो है योग भी है, उसमें 5 नंबर जो आता आ जाता है तो वो ऐसे जो व्यक्ति होते हैं वो ग्राउंड लेवल से जुड़े होते हैं। एक तरीके से आ, ये कह सकते हैं कि इनको अपने ट्रेडिशंस का बहुत अच्छे से ज्ञान होता है और इनको अपनी लिमिटेशंस पता होती हैं कि कहाँ इनकी लिमिटेशंस हैं। और जैसे मैंने बोला कि बड़े खुश मिजाज भी होते हैं और डाउन टू अर्थ होते हैं और बहुत अच्छे बोलने वाले होते हैं। अगर किसी के पास 5 नंबर है तो वो लाग लपेट वाली बात नहीं करते, वो सीधा मुद्दे पर आते हैं और सीधी बात करते हैं। तो अगर आपके पास 5 नंबर है तो भाई फटाफट से लाइक कर दो इस वीडियो को और अपने उन दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दो जिन लोगों के पास 5 नंबर उनके lo shu grid में है और उनके पास वैसे भी 5 नंबर है उनकी डेट ऑफ बर्थ में। डेट ऑफ बर्थ में अगर 5 नंबर आ रहा है तो ये बातें आपके ऊपर लागू होंगी।
अगर आप 5 नंबर के हैं तो आपके अंदर जो व्यापार करने की क्षमता होगी वो बहुत अच्छी होगी, आपकी समझ बहुत अच्छी होगी और आप व्यापारिक रूप से भी, व्यापारिक तरीके से आप बहुत अच्छा काम करेंगे। आपके अंदर जो सेंस होती है, अब इंट्यूशन पावर जो होती है वो बहुत आपकी वहाँ पर अच्छी होगी। अब अगर ये तो सारी अच्छी बातें हो गई हैं, अब थोड़ी सी ख़राब बातें भी कर लेते हैं, क्योंकि देखिए हर आदमी में दिक्कतें भी होती हैं और अगर आपके पास 5 नहीं है, मिसिंग नंबर आपका 5 है, तो उस केस में क्या आपके साथ चीज़ें होंगी। अच्छा, एक चीज़ और बता दूं आपको, अगर आप एनालिसिस कराना चाहते हैं तो अभी थोड़ी डिस्काउंट्स वगैरह चल रही हैं, तो लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और हाँ, Pinnacle नंबर्स और सारे नंबर्स की कैलकुलेशन मेरी वेबसाइट पर है, आप मेरी वेबसाइट से जाकर उसे निकाल भी सकते हैं। तो उसमें अ, अगर आप सीखना चाहते हैं तो आप सीख सकते हैं। अच्छा, 5 नंबर नहीं है तो क्या होगा? देखिए, डिसीजन मेकिंग खराब हो जाएगी आपकी, बैलेंस नहीं होगी। और ऐसे केसेस में मैंने देखा है जिनके पास 5 नंबर थोड़ी सी मिस आउट होती है, उनके जो प्रेम संबंध होते हैं उसमें बहुत अप एंड डाउन उन्हें देखने को मिलता है। स्थायी रूप से वो थोड़ा सा कम वहाँ पर रहते हैं। और 5 नंबर अगर थोड़ा सा भी आ, मतलब नहीं है, मतलब बिल्कुल ही नहीं है आपके पास, आप सारे कैलकुलेशंस आपने कर ली, तो उसमें बहुत ज़्यादा मतलब माइंड जो होता है ना वो बहुत ज़्यादा उलझा-उलझा सा रहता है। कंसंट्रेशन पावर जो होती है जिन सब्जेक्ट्स पे करनी चाहिए वो वहाँ पर यहाँ पर नहीं रहती। हालांकि जो गृहस्थ जीवन होता है वो ठीक होता है ऐसे उसमें, क्योंकि उसमें हम बहुत सारी चीज़ों को देखते हैं। लेकिन बेसिकली हम देखें तो भाई बहनों के साथ रिश्ते भी थोड़े बहुत ऊपर नीचे होते हैं या भाई बहन कम होते हैं, ये भी हमने देखा है बहुत सी परिस्थितियों में, सब पे लागू नहीं हो रही है लेकिन बहुत सी परिस्थितियां ऐसी देखी जिसमें 5 नंबर अगर मिसिंग है तो उनके भाई बहन उस, उस मात्रा में नहीं थे या उनके जो रिलेशंस थे, रिलेटिव्स थे, वो बहुत ज़्यादा अच्छे यहाँ पर देखने नहीं थे। और 5 नंबर थोड़ा सा जब नहीं होता है तो जो धन की आवत होती है वो भी थोड़ी, कोई गणेश जी का नंबर है, बुध जो है वो गणेश जी को रिप्रेजेंट करते हैं, तो वहाँ पर आर्थिक जो स्थिति होती है उसमें भी काफ़ी ऊंच नीच यहाँ पर देखने को मिलती है। तो ये एक सिचुएशन जो है मिसिंग नंबर के केस में आ जाती है जब 5 नंबर आपका नहीं होता। और ऐसा व्यक्ति जो होता है बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड होता है, मतलब आ, 5 नंबर नहीं है तो मिलनसारता थोड़ी सी कम होगी, थोड़ा सा जो है फ्लैम्बॉइंट होगा, मुंह पे बोलने वाला होगा और ज़्यादा किसी की परवाह करने वाला नहीं होगा, वो बैलेंस पर्सन नहीं होगा, वो या तो बहुत अच्छा है या तो बहुत बुरा है, वो वाली सिचुएशन उसके साथ होगी। तो अगर मिसिंग नंबर 5 है तो अब करें क्या, क्योंकि मन में सवाल उठा होगा कि भाई 5 नंबर सारी बातें तो बता दी लेकिन अब ये तो बताओ कि करना क्या है। देखो, ऐसे केसेस में पहले तो ये है कि आप अपने नंबर जो 5 नंबर आपका मिसिंग है तो उसमें आप ये देखो कि आपका नाम जो है वो बैलेंस किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता। पहला केस तो ये आता है। सेकंड आता है कि अगर आपकी शादी हो गई है और आपकी पत्नी के पास या आपके हस्बैंड के पास 5 नंबर है तो जो बुद्धि वाले काम है या जो बड़े डिसीजंस हैं, जो बैलेंस वाले डिसीजंस हैं, उनकी सलाह लेकर कर लो, क्योंकि वो जो आपको सलाह देंगे वो बहुत अच्छे तरीके से देंगे, क्योंकि आपकी शादी हो गई है तो आप दोनों एक हो गए। तो ये एक सिचुएशन है आपके लिए, बहुत अच्छी सिचुएशन है, ये बहुत कम लोग बताते हैं।
तीसरी चीज़ ये है कि आप बुध से रिलेटेड उपाय कर सकते हो और बुध की कंडीशन में आप जैसे ग्रीन कलर का इस्तेमाल कर लो, ये काफ़ी बढ़िया रहता है। हालांकि वो एनालिसिस जब मैं करूँगा तो मैं आपको बताऊँगा, और जिसके जैसे किसी का कोई आएगा तो मैं आपको बताऊँगा। एंड चौथा जो होता है वो यही होता है, गणेश जी की उपासना जो होती है इस केस में बहुत बढ़िया रहती है। तो ये 3 या 4 बेसिक से उपाय होते हैं, इनको आप कर सकते हो, आपको इससे बहुत ज़्यादा यहाँ पर लाभ आपको देखने को मिलेगा। तो इन डेप्थ में मैंने आज आपको वीडियो दी, कैसी लगी आपको बताइएगा कमेंट करके। मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में, तब तक अपना बहुत बहुत ध्यान रखिए। और हाँ, एनालिसिस कराने के लिए ज़रूर कॉन्टैक्ट कीजिएगा, नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा।